पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखे वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडोस अकेले में थे दुश्मन सैनिकों ने घिर्पे पत्थनों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा भोल दिया कबिर बेस कार्ट स्कॉर्ट थ्री का भारतिय शेंत्र घुसपाटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ लेटनेंट सिंग की पिट्रूल थ्री टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंग की आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पांस बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूगा बहादुरी भाहिचारे और भारत के लिए फौजी